Happy Holi to all of you. तो कल है होली और होली का त्यौहार मुझे तो बहुत ही पसंद है क्योंकि होली में मुझे रंग से खेलने में बहुत ही मज़ा आता है और साथ में जो स्वीट डिशेस बनती है वो भी मुझे खाने में बहुत ही मज़ा आता है क्योंकि मुझे स्वीट्स बहुत ही पसंद है। तो चलिए आज बनाते हैं कुछ ऐसा जो होली पे हर घर पे बनता ही है। तो आज हम बनाएंगे रबड़ी malpua. ये वाली रेसिपी मैं फर्स्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ, देखते हैं कैसी बनती है। I hope कि अच्छी बने क्योंकि हमारे गुजरात में गुजरातियों के घर पे ये वाली रेसिपी बनती है, लेकिन बहुत ही डिफरेंट तरीके से बनती है। इसमें हम गेहूं का आटा और गुड़ का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन आज मुझे कुछ नया ट्राई करना था तो मैं इसे डिफरेंट तरीके से बना रही हूँ। तो यहाँ पे रबड़ी बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए दूध। तो यहाँ पे फुल फैट हम दूध ले लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक लीटर दूध ले लिया है और उसे पैन में निकाल लिया है। यहाँ पे ध्यान रहे कि आप फुल फैट ही दूध लें क्योंकि फुल फैट दूध होगा तो हमारी रबड़ी बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो चलिए सारा दूध मैंने पैन के अंदर निकाल लिया है। अगर पॉसिबल हो तो बड़ा पैन ले लेंगे क्योंकि बड़ा पैन होगा तो हमारी रबड़ी फटाफट से बन जाएगी क्योंकि हम गैस की फ्लेम हाई रख सकते हैं। अगर पैन छोटा होगा तो दूध उबल के बाहर आ जाएगा। चलिए अब गैस की फ्लेम मैंने ऑन कर दी है और एक चुटकी भर के मैंने इसके अंदर डाल दिया है केसर, क्योंकि केसर से कलर बहुत ही बढ़िया आता है और टेस्ट भी। चलिए दूध उबल रहा है तब तक बाकी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिए हैं ड्राई फ्रूट्स। तो ड्राई फ्रूट्स में मैंने ले लिया है पिस्ता, काजू और बादाम। आपको जो ड्राई फ्रूट्स पसंद है आप यहाँ पे ले सकते हो। ड्राई फ्रूट्स को मैंने डाल दिया है ड्राई फ्रूट कटर में। ये वाला कटर मुझे पर्सनली बहुत ही पसंद है क्योंकि इससे ड्राई फ्रूट बहुत ही बढ़िया कट होते हैं। एकदम इसके पतले पतले चिप्स निकलते हैं और इससे ड्राई फ्रूट की क्वांटिटी भी बहुत बढ़ जाती है क्योंकि एकदम पतले पतले कट होते हैं और देखने में भी बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो ये देखिए सारे ड्राई फ्रूट्स को मैंने अच्छे से कट कर लिया है। यहाँ पे हमारा दूध भी अच्छे से उबलने लगा है, लेकिन ये अभी पतला है तो इसे हमें और उबालना है। यहाँ पे मैंने गैस की फ्लेम को हाई रखा है क्योंकि मैं इसे कंटिन्यूसली चला रही हूँ। अगर आपको कुछ काम है तो आप गैस की फ्लेम को लो करके इसे उबलने के लिए छोड़ सकते हो और दूध जब तक गाढ़ा हो रहा है तब तक आप अपना काम भी निपटा सकते हो। तो चलिए अब दूध थोड़ा बहुत गाढ़ा हो गया है तो इसके अंदर डाल देंगे मिल्क पाउडर। तो यहाँ पे मैंने तीन से चार चम्मच जितना मिल्क पाउडर लिया है और दो से तीन चम्मच जितना दूध लिया है और एक स्लरी बना ली है। तो ये देखिए इस तरह से हमें एक स्लरी रेडी कर लेनी है। इसके अंदर बिल्कुल भी लम्स नहीं रहने चाहिए, अगर लम्स रहेंगे तो दूध में भी लम्स पड़ जाएंगे। और अब ये जो मिक्सचर है मिल्क पाउडर वाला उसे डाल देंगे दूध के अंदर और उसे तुरंत ही मिक्स कर लेंगे क्योंकि दूध हमारा गर्म है और ये ऐसे ही पड़ा रहेगा तो उसमें लम्स पड़ जाएंगे।
तो ये देखिए मैं इसे अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। इस तरह हमें इसे मिक्स कर लेना है ताकि लम्स ना पड़ जाए। हमें रबड़ी थिक चाहिए तो इसके अंदर थोड़ा सा मिल्क पाउडर डालेंगे तो हमारी रबड़ी बहुत ही बढ़िया बनेगी, थिक बनेगी और फटाफट से बन भी जाएगी। अगर आपके पास मिल्क पाउडर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसके अंदर ब्रेड भी डाल सकते हो। तो आपको यहाँ पे दो ब्रेड ले लेनी है और उसकी साइड्स निकाल लेनी है और उसे मिक्सचर में क्रश कर लेना है बढ़िया से। और फिर ब्रेड को डाल देना है रबड़ी में और उसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। तभी भी आपकी रबड़ी जो है वो बहुत ही परफेक्ट बनेगी, बढ़िया बनेगी, एकदम गाढ़ी बनेगी। चलिए हमारी रबड़ी ऑलमोस्ट रेडी होने को आई है। तो इसके अंदर मैं डाल दूंगी मिश्री। यहाँ पे मैं चीनी का यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि मेरे पास मिश्री पड़ी हुई है और मिश्री से इसका टेस्ट भी बहुत ही बढ़िया आता है और मेरे पास लाल वाली जो मिश्री है उससे इसका कलर भी बहुत ही बढ़िया आएगा। तो यहाँ पे मैंने दो से तीन चम्मच मिश्री डाल दी है। अगर आपके पास मिश्री नहीं है तो आप चीनी भी डाल सकते हो। चलिए अब मिश्री हमारी एकदम अच्छे से घुल गई है और ये देखिए हमारी रबड़ी एकदम रेडी है। यहाँ पे हमने एक लीटर दूध लिया था तो पाँच सौ ग्राम जितना दूध बचे, मतलब कि जो क्वांटिटी है वो आधी हो जाए तब तक हमें इसे पकाना है। तो चलिए अब रबड़ी एकदम रेडी है तो उसे निकाल लेते हैं एक बाउल में। तो यहाँ पे मैं दो बाउल लूँगी क्योंकि मुझे उसे दो पार्ट में डिवाइड करना है। एक मैंने छोटा बाउल लिया है और एक लिया है बड़ा। बड़े बाउल में थोड़ी सी ज़्यादा रबड़ी निकालेंगे, तकरीबन दो कटोरी जितनी, और एक कटोरी जितनी रबड़ी हम निकाल देंगे छोटे बाउल में। और अब ये जो छोटे बाउल वाली जो रबड़ी है उसे हम रख देंगे फ्रिज में ठंडा होने के लिए, क्योंकि इसे हम सर्विंग में यूज़ करने वाले हैं। सारी रबड़ी मैंने निकाल ली है और अब इसी पैन का हमें यूज़ करना है क्योंकि हमें इस तरह का ही पैन चाहिए malpua बनाने के लिए। तो पैन को मैंने अच्छे से धो लिया है और अब इसे एक साफ कपड़े से क्लीन कर लेंगे, सुखा लेंगे। और अब इसके अंदर डाल देंगे तेल। तो यहाँ पे हमें malpua को फ्राई करना है। यहाँ पे आप घी भी ले सकते हो, लेकिन यहाँ पे मैंने तेल लिया है। तो अब रेडी कर लेते हैं मालपुए के लिए बैटर। तो मालपुए का बैटर बनाने के लिए यहाँ पे हमें चाहिए रबड़ी। यहाँ पे मैंने एक कप जितनी रबड़ी ली है, आधा कप जितना मैदा लिया है। आप मैदे की जगह गेहूं का आटा भी ले सकते हो। और एक चम्मच भर के मैंने ले ली है सूजी। सूजी यहाँ पे बारीक वाली सूजी लेंगे। अगर आपके पास बारीक वाली सूजी नहीं है तो आप मोटी वाली सूजी को मिक्सचर में क्रश करके भी ले सकते हो। और अब इसमें मैंने लास्ट में डाला है थोड़ा सा नमक। नमक डालने से जो इसकी स्वीटनेस है वो बैलेंस हो जाएगी। और अब आधा कप ले लेंगे दूध और थोड़ा थोड़ा दूध डालेंगे इसके अंदर और एक बैटर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरह इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है विस्कर से और एक बैटर रेडी कर लेना है। तो इस तरह का थिक बैटर हमें चाहिए। आधे कप दूध में से तीन से चार चम्मच जितना दूध बच गया है तो आप इस तरह से मेज़र करके ले लें।
अब इसे ढककर हम रख देंगे साइड में पाँच से दस मिनट के लिए। चलिए तब तक हम बना लेते हैं चाशनी। तो चाशनी बनाने के लिए भी मैंने यहाँ पे मिश्री का यूज़ किया है। मिश्री की तासीर बहुत ही ठंडी होती है और अभी गर्मियाँ स्टार्ट होने वाली है, तो हम मिश्री का यूज़ करेंगे तो बहुत ही बढ़िया रहेगा। तो चलिए अब मिश्री मैंने डाल दी है। आधा कप मैंने मिश्री ली थी, तो आधे से आधा कप मैंने इसके अंदर डाला है पानी। और अब एक चम्मच भर के इसके अंदर मैंने डाल दिया है हरी इलायची का पाउडर। इससे चाशनी में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आ जाता है। चाशनी को हम पकने देंगे एकदम लो फ्लेम पे जब तक कि मिश्री मेल्ट ना हो जाए। आप मिश्री की जगह चीनी भी यूज़ कर सकते हो। चलिए यहाँ पे देख लेते हैं बैटर। तो बैटर को अच्छे से फिर से मिक्स कर लेना है। बैटर को अच्छे से फेंट लेंगे ताकि हमारे जो मालपुए हैं वो बहुत ही सॉफ्ट बने, बहुत ही फ्लफी बने। चलिए यहाँ पे चाशनी को भी देख लेते हैं। थोड़ी सी मिश्री अभी मेल्ट नहीं हुई है तो अभी उसे और पकने देंगे। यहाँ पे तेल अच्छा खासा गर्म हो चुका है, मतलब कि तेल को मैंने एकदम लो फ्लेम पे गर्म करने के लिए रख दिया था। पाँच से सात मिनट से ये तेल गर्म हो रहा है। इसे मैंने एकदम लो फ्लेम पे रखा था, तो अभी एकदम परफेक्ट टेम्परेचर पे है। अभी हम एकदम लो फ्लेम रखेंगे और इस तरह थोड़ा थोड़ा बैटर लेके हम इसके अंदर डालने लगेंगे। malpua एकदम से ऊपर नहीं आना चाहिए, धीरे से ऊपर आना चाहिए। अगर आपको लगे कि एकदम से ऊपर आ रहा है तो गैस की फ्लेम थोड़ी देर के लिए ऑफ कर दे और तेल को थोड़ा सा ठंडा होने दे और बाद में इसके अंदर ये बैटर डालें। तो इस तरह आप करेंगे, तेल का टेम्परेचर एकदम सही होगा तो आपका malpua भी एकदम परफेक्ट बनेगा। आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा malpua एकदम परफेक्टली रेडी हो रहा है। पूड़ियों की तरह अच्छे से एकदम फूल गया है, तो एकदम सॉफ्ट हमारा malpua बनके रेडी होगा। यहाँ पे हम देख लेंगे चाशनी। तो इस तरह की गाढ़ी चाशनी हमें चाहिए। चाशनी भी हमारी पाँच से सात मिनट में बनके रेडी हो गई है। चाशनी रेडी है तो गैस की फ्लेम को ऑफ कर लेते हैं। चाशनी को थोड़ी ठंडी होने देते हैं। अब मालपुए को भी हम पलट लेते हैं। दोनों तरफ से हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। एक तरफ से पकने में इसे तकरीबन चार से पाँच मिनट लगेंगे। हमें इसे एकदम लो फ्लेम पे पकाना है क्योंकि बीच में से कच्चा नहीं रहना चाहिए, इसीलिए थोड़ा सा टाइम ज़्यादा लगेगा। तो ये देखिए दोनों तरफ से मैंने उसे पलटते हुए अच्छे से फ्राई कर लिया है। गोल्डन ब्राउन होने तक इसे अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। तो malpua की एक बैच हमारी एकदम रेडी है। चलिए अब इसे निकाल लेते हैं। तो इस तरह का एक ज़ारा ले लेंगे और उसके अंदर रख देंगे दो से तीन मालपुए और इसे चम्मच से हमें प्रेस कर लेना है। थोड़ा सा ध्यान से प्रेस करेंगे क्योंकि नीचे तेल है तो ये फिसल भी सकते हैं। इसे इस तरह अच्छे से प्रेस कर लेना है ताकि जो एक्स्ट्रा तेल है वो बाहर निकल जाए। इसे मैंने अच्छे से प्रेस कर लिया है और अब इसे मैं डायरेक्ट डाल दूंगी चाशनी में। तो इसी तरह सारे मालपुए हम निकाल लेंगे और इस तरह सारे मालपुओं को हमें चाशनी से अच्छे से कोट कर लेना है। चाशनी का कलर आप देख सकते हो कि कितना बढ़िया आया है क्योंकि हमने इसमें मिश्री का यूज़ किया है। मैंने यहाँ पे लाल वाली मिश्री ली है।
अगर आपके पास मिश्री नहीं है लाल वाली, अगर आपने इसके अंदर चीनी का यूज़ किया है और अगर आपको इस तरह का कलर चाहिए तो आप इसके अंदर थोड़ा सा केसर भी डाल सकते हो। केसर डालने से भी इसका कलर बहुत ही बढ़िया आ जाएगा। चलिए सब कुछ रेडी है। तो यहाँ पे मैंने निकाल ली है रबड़ी जो मैंने फ्रिज में ठंडी करने के लिए रखती थी। और अब एक प्लेट के अंदर पहले रबड़ी फैला लेंगे, उसके ऊपर डाल देंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स, थोड़े से रोज़ पेटल्स और अब बीच में रख देंगे मालपुए। तो ये देखिए कितने बढ़िया से हमारे मालपुए लग रहे हैं। मेरे मुंह में तो अभी से पानी आने लगा है, क्या आपके मुंह में भी आ रहा है? अगर आ रहा है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए अब इसे अच्छे से फिर से गार्निश कर लेते हैं थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और रोज़ पेटल के साथ। तो ये देखिए परफेक्ट malpua रेडी है। मैंने फर्स्ट टाइम ट्राई किया है, फिर भी इतने परफेक्ट बने हैं। तो आप भी इस होली पे ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी है। तो चलिए अब बारी आती है इसे टेस्ट करने की। तो आज दोनों बच्चे घर पे हैं तो दोनों टेस्ट करके बताएंगे कि ये रेसिपी कैसी बनी है। तो चलिए इसे लेके चलते हैं बच्चों के पास। तो आज क्रिशा और रुद्र दोनों घर पे हैं। रुद्र स्कूल के लिए रेडी होके बैठा है और क्रिशा की तो स्कूल में छुट्टियां पड़ गई हैं। क्रिशा को मेरी तरह स्वीट खाना बहुत ही पसंद है, तो वो बताएगी कि ये कैसा बना है। क्रिशा के मुंह के एक्सप्रेशन देख के ही आपको समझ में आ जाएगा कि ये कैसा बना है। तो ये देखिए इसको बहुत ही पसंद आया है। I hope कि आपको भी ये रेसिपी अच्छी लगी हो। अगर रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए एंड चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय Shri Krishna and happy Holi once again. Bye.